दोस्तों HIMGUARD ro scale में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अक्सर ये क्वेश्चन हर कस्टमर पूछता है जब वो आरओ परचेज़ करना चाहता है कि सर जो आरओ की warranty है वो कितने टाइम की है। तो आज मैं बिल्कुल क्लियर करना चाहता हूँ, जो HIMGUARD ro scale है वो warranty देता है तो किस चीज़ की देता है। सबसे पहले दोस्तों जो जितना भी इलेक्ट्रिकल पार्ट्स है आरओ सिस्टम में यूज़ होता है वो warranty में आता है, जैसे कि RO pump, SMPS, choke, UV lamp warranty में नहीं आती है। लो प्रेशर स्विच, एसवी जिसे सोलेनाइड वाल्व भी कहते हैं, टीडीएस कंट्रोलर, माइक्रो स्विच जो फ्लोट में हमने डाला होता है वो भी warranty में आता है। इसके अलावा अगर हाई प्रेशर स्विच यूज़ किया हो वो भी warranty में आता है। जितने भी फिल्टर हैं, चाहे वो एल्कलाइन है या मेम्ब्रेन है, sediment, spun filter, carbon filter, post carbon, UV lamp, ये warranty में नहीं आते हैं, क्योंकि जब भी डस्ट बहुत ज़्यादा होगी, मिट्टी बहुत ज़्यादा होगी तो ये ब्लॉक हो जाएंगे। उस केस में हमको ये चेंज करने पड़ेंगे। जैसे हम चाय पत्ती यूज़ करते हैं, फेंक देते हैं, इसी तरह से वाटर कैंडल जो होती हैं वो यूज़ होती हैं, फिर ब्लॉक हो जाती हैं जब बहुत सारी डस्ट इसमें भर जाती है, या फिर इसे रीवाश किया जाता है, लेकिन इसकी रिप्लेसमेंट नहीं मिलती है। तो warranty सिर्फ उन चीज़ों की है जो इलेक्ट्रिकल पार्ट्स हैं आरओ सिस्टम के, और जो नॉन इलेक्ट्रिकल है वो warranty में नहीं आते हैं। और बहुत सारी जानकारी लेने के लिए दोस्तों हमारा चैनल सब्सक्राइब करें HIMGUARD ro scale, और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर प्रेस करें। हाँ, एक बात दोस्तों ज़रूर है कि जो आरओ सिस्टम हम लगाते हैं उसकी हम तीन तीन महीने के बाद चार service फ्री देते हैं। फ्री मतलब कि अगर एक साल में कोई भी repair करनी पड़े या कैंडल चेंज करनी पड़े तो हम जो सिर्फ कैंडल का ही रेट लगाते हैं, उसमें service का ऐड नहीं करते हैं। लेकिन अगर warranty के बाद कैंडल चेंज की जाए तो उसमें कैंडल्स का रेट प्लस service का चार्ज ऐड किया जाता है। Thank you very much.